Hello everyone friends, welcome back to top three world. Friends, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ winter से रिलेटेड थ्री आइडिया। बहुत ही ज़्यादा कमाल के आइडिया है और एकदम ज़ीरो कॉस्ट है। आप एकदम बेकार मटेरियल से बना सकते हैं जो कि हमारे घर में पड़ा ही होता है। तो सबसे पहले आइडिया के लिए हम यूज़ करेंगे पुराने शर्ट का। तो ये मैंने एक शर्ट ले लिया है और इस शर्ट की साइज़ है डबल एक्सल और इस शर्ट को हमें इस तरीके से फ्लैट बिछाना है और फिर हम इसकी स्लीव्स को कट करके अलग कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से यहाँ से मैंने एक स्लीव्स को कट करके निकाल दिया है। सेम इसी तरीके से दूसरे स्लीव्स को भी हम कट करके निकाल देंगे। अब इस शर्ट को हमें उल्टा कर लेना है और फिर यहाँ पर साइड से देखिए इस तरीके से हम क्रॉस में मार्क कर लेंगे और मार्क करने के बाद हमें इसे स्टिच कर लेना है। सेम इसी तरीके से हमें इसकी दूसरी साइड पर भी मार्क करना है क्योंकि हमने यहाँ से स्लीव्स को कट किया है तो ये ओपन हिस्सा है तो इसे हमें पैक करना है। तो देखिए यहाँ अब एक साइड पर मैंने सिलाई कर ली, उसके बाद सेम यहाँ से भी मैं मार्क कर लूँगी और फिर यहाँ पर भी हम सिलाई कर लेंगे। तो ये दोनों साइड पर मैंने सिलाई कर ली है। अब आपको इसका जो नीचे वाला हिस्सा है यहाँ पर थोड़ा राउंड शेप है तो इसे भी हम सीधा करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर भी मैंने मार्क कर लिया है और फिर सिलाई कर ली है। सिलाई करने के बाद देखिए इस तरीके से हमें इसे फोल्ड करना है। दोनों साइड से कपड़े को पकड़कर हम खींचेंगे तो इस तरीके का एक यहाँ पर ट्रायंगल शेप बनेगा। इन दोनों सिलाई ऊपर नीचे वाले को हम सेंटर में रखेंगे जिससे कि ये एकदम परफेक्ट आएगा। और फिर यहाँ पर मैंने 8 इंच पर मार्क किया है। अगर आप इसका बेस बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप 9 इंच पर भी मार्क कर सकते हैं। तो मैंने 8 इंच पर मार्क किया और यहाँ पर सिलाई कर ली है। सेम इसी तरीके से इसकी जो दूसरी साइड है वहाँ पर भी हम करेंगे और यहाँ पर भी मार्क कर लेंगे और फिर सिलाई करेंगे। तो मार्क करने के लिए मैंने यहाँ पर फिर से मेज़र टेप का यूज़ नहीं किया है। इस तरीके से सेकंड साइड वाले हिस्से को ही रख कर फोल्ड करके मार्क कर लिया है। तो आप जैसे करना चाहे वैसे कर सकते हैं। अब शर्ट को हमें सिलाई करने के बाद सीधा कर लेना है। अब मैंने यहाँ पर जो बेस है उसी के साइज़ का एक कार्डबोर्ड लिया है। तो इसके बेस का मेज़रमेंट देखिए आपको कैसे लेना है। यहाँ से हमारा 16 इंच है और सेकंड साइड से ये हमारा 8 इंच था, तो फिर हमें 16 बाई 8 इंच का ये हार्डबोर्ड ले लेना है। अब इसे हमें इसके बेस में अंदर की साइड इस तरीके से रखना है और आप चाहें तो जो स्लीव्स का फैब्रिक था उससे इस कार्डबोर्ड को कवर भी कर सकते हैं। अंदर रखने के बाद हमें रखना है एक हैंगर और हैंगर को देखिए हम इस तरीके से यहाँ पर ऐड कर लेंगे ऊपर वाले हिस्से में, जैसे कि हम इसे अलमारी में हैंग करते हैं शर्ट को या फिर कपड़े सुखाने के लिए हैंग करते हैं, वैसे ही आपको यहाँ पर हैंग कर लेना है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा हमारा ये एक कबोर्ड बनकर रेडी हो चुका है। आप कहीं पर भी इसे हैंग कर सकते हैं। अगर आपके घर में अलमारी नहीं है तो आप इस तरीके से शर्ट का यूज़ करके बहुत सारे कपड़ों को हैंग कर सकते हैं।
अदरवाइज़ अलमारी है, लेकिन winter में इतने ज़्यादा क्लॉथ होते हैं ना कि उसे स्टोर करने के लिए स्पेशल काफ़ी ज़्यादा स्पेस चाहिए, तो उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके पॉकेट में आप सॉक्स रख सकते हैं, हैंकी रख सकते हैं। तो है ना एकदम कमाल का आइडिया और बहुत ही ज़्यादा कम मेहनत में, और ना ही हमें इसमें और कोई भी मटेरियल की ज़रूरत पड़ी, सिर्फ एक शर्ट की हेल्प से आप इसे बना सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो अगर आपके घर में इस तरीके का ऑर्गेनाइज़र है या फिर आपके कबोर्ड के अंदर, वार्डरोब के अंदर इस तरीके से कोई भी चीज़ें फैली हुई है तो उसे भी आप बहुत ज़्यादा अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो इसका मैंने एक ये जो बॉक्स था वो निकाल लिया है मेज़रमेंट लेने के लिए। आपका वार्डरोब से अगर नहीं निकल रहा है तो आप अंदर वाली जो स्पेस है उसका मेज़रमेंट ले लीजिए पेपर रख कर। मैंने यहाँ पर इस बॉक्स को ही पेपर के ऊपर रख कर इस तरीके से मेज़रमेंट लेकर उसे कट कर लिया है। अब देखिए मैं यहाँ पर दो ऑर्गेनाइज़र छोटे से बनाऊंगी, तो इस तरीके से इस पेपर को मैं फोल्ड करके सेंटर निकालूंगी और इसे बीच से कट कर दूंगी। अगर आपका अलमारी के अंदर ड्रॉअर है तो आप अंदर की साइड पेपर रखकर इस तरीके से मेज़रमेंट ले लीजिए। ये तरीका मैं इसलिए बता रही हूँ कि आपका ड्रॉअर किसी भी साइज़ का है, आपको किस तरीके से फैब्रिक लेना है और आप दो या तीन जो भी बनाना चाहते हैं इस तरीके से ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। तो एक ऑर्गेनाइज़र का जो हमारा बेस है वो साढ़े तीन बाय इलेवन इंच का बन रहा है। अब इसकी जो साइड होगी वो हमें लेनी है, तो एक साइड से साढ़े तीन इंच ज़्यादा लूँगी मैं, तो इस तरीके से चारों साइड से हमें साढ़े तीन इंच ज़्यादा ले लेना है। तो इस तरीके से जो आपका बेस बना उसके चारों साइड पर साढ़े तीन इंच एक्स्ट्रा ऐड करके आपको कपड़ा लेना है। तो मैंने यहाँ पर पहले plastic बोरी ले ली है। आप फोम लेना चाहते हैं तो फोम और अस्तर भी ले सकते हैं या फिर बुकरम भी ले सकते हैं। तो मैंने plastic बोरी ली है और इससे साढ़े तीन इंच सभी साइड से ज़्यादा लिया है। अब मैंने एक कपड़ा ले लिया है जो कि इस बोरी से सभी साइड से वन वन इंच एक्स्ट्रा है। तो आप दो या तीन जो भी बनाना चाहते हैं इस तरीके से बना सकते हैं। अपने वार्डरोब का मेज़रमेंट लेकर आप खुद ट्राई कर सकते हैं इस तरीके से, बहुत इजी तरीका है। तो इस बोरी के साथ कपड़े को मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड करके चारों ओर सिलाई करके इसे अटैच कर लिया है। तो ये इस तरीके से रेडी हो चुका है। अब देखिए आपको क्या करना है। इसके कॉर्नर पर हम इस तरीके से बॉक्स बनाएंगे और उसे कट कर लेंगे। अब इसी बॉक्स की हेल्प से इसके चारों कॉर्नर को, मतलब बाकी के तीन कॉर्नर को भी कट कर लेना है। लेकिन इसका मैंने मेज़रमेंट क्या लिया था मैं आपको दिखा दूं। तो मैंने तीन बाय तीन इंच का ये बॉक्स रेडी किया था। इस तरीके से देखिए आपको मार्किंग कर लेनी है और फिर इसे आपको कट कर लेना है। तो है ना ये एकदम आसान तरीका। तो आपको जो भी आ, हमने जो साढ़े तीन इंच साइड में रखे थे तो उसमें से हाफ इंच माइनस करके हमें सिलाई के लिए छोड़कर इस तरीके से बॉक्स बनाना है और फिर यहाँ पर सिलाई करनी है। तो आप जो भी साइज़ बना रहे हैं, आपने साइड से जितना भी फैब्रिक एक्स्ट्रा रखा था, मतलब साढ़े तीन इंच मैंने रखा था, तो अगर आपने चार इंच रखा है या फिर साढ़े चार इंच, तो आपको उसमें से हाफ इंच माइनस करके यहाँ पर बॉक्स बनाना है। तो इस तरीके से मैंने चारों कॉर्नर पर सिलाई कर ली है, अब इसे सीधा कर लिया है। अब इस तरीके से हम इसे फोल्ड करेंगे और फिर यहाँ पर हमें थोड़ा सा दबाते हुए यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। ज़्यादा अंदर की साइड सिलाई नहीं करनी है, देखिए एकदम इस तरीके से साइड में हमें सिलाई करनी है। इसी तरीके से बाकी की तीनों साइड पर भी हम इस तरीके से प्रेस करके ही इसे दबा लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने इस तरीके से सिलाई कर ली है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे शेप में ये हमारा अच्छी फिनिशिंग के साथ बनकर रेडी हो चुका है। अब आप अपने सॉक्स को इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए और इसके अंदर आप अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख दीजिए। इससे क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपकी बच जाएगी और आपको जो चीज़ चाहिए वो ईज़िली मिल जाएगी और बहुत ही कम जगह में बहुत सारी चीज़ें आपकी स्टोर हो जाएंगी और आपकी सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज दिखेगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने एक पीस बनाया है, सेम तरीके से आप दूसरा बनाकर यहाँ पर रख सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पर दूसरा बनाने की ज़रूरत नहीं है। एकदम ईजिली यहाँ पर अच्छे से शेप आ गया था। मैंने इस तरीके से बहुत सारे सॉक्स को यहाँ पर ऑर्गेनाइज कर लिया था। अभी winter है तो आप सॉक्स के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा मल्टीपल यूज़ आप इसका कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों को स्टोर करने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो आप इसे इस तरीके से किसी भी साइज़ का बना सकते हैं। अपने वार्डरोब में रखना है तो उसके लिए, या फिर आप बाहर कहीं पर भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके लिए भी बना सकते हैं। और टी शर्ट, लैंगिंग ऐसे बड़े कपड़ों को स्टोर करने के लिए बड़ी साइज़ का भी बना सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो अक्सर winter में हमारे जो वुलन के क्लॉथ होते हैं ना, स्वेटर, सोल या और कुछ भी है, कैप है, सॉक्स है, सभी के ऊपर इस तरीके की रुइयाँ बन जाती हैं जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है और जो हमारी नई चीज़ भी है वो भी पुरानी दिखती है और पहनने का मन ही नहीं करता है। हमें लगता है कि चलो इसे फेंक दें, पर इसे निकालने का बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है। अगर आप यूज़ कर लेंगे तो आपकी पुरानी चीज़ भी नहीं दिखने लगेगी। तो इसके लिए आपको यूज़ करना है इस तरीके का रेज़र, जो कि हम सभी के घरों में होता ही है। आप कोई भी रेज़र का यूज़ कर सकते हैं, मेल फीमेल है या फिर ये वन ब्लेड वाला है, टू वाला है या फिर थ्री वाला है, कोई भी आप रेज़र ले लीजिए जो भी आपके पास अवेलेबल है और उसकी हेल्प से बस आपको इस तरीके से रेज़र को क्लॉथ के ऊपर चलाना है। तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा इजी तरीके से ये पूरी रुई निकलती जा रही है। यहाँ पर ये प्रिंटेड है पूरा, तो आपको लग रहा होगा कि सही से नहीं समझ आ रहा है, तो मैं आपको दिखाती हूँ निकाल के इस तरीके से। देखिए बहुत सारी रुइयाँ इस तरीके से निकलती जाएगी। और ये जो मेरा पुराना स्वेटर था वो मुझे बिल्कुल पहनने का मन नहीं हो रहा था, वो एकदम अच्छा हो गया था इस ट्रिक को यूज़ करने के बाद। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिला था इसे ट्राई कर कर, इसीलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये देखिए मैं आपको प्लेन के ऊपर भी करके दिखा रही हूँ, प्रिंटेड था तो आपको शायद सही से नहीं दिखा होगा।
आप प्लेन के ऊपर देख लीजिए, इस तरीके से बहुत ज़्यादा इजीली ये निकलती जाती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से। तो मुझे ये ट्रिक बहुत ज़्यादा पसंद आई थी और काफ़ी ज़्यादा आसान है और एकदम नो कॉस्ट है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और अपने पुराने कपड़ों को फिर से नया बना सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा और आपको पसंद आया होगा। इनमें से कौन सा आइडिया आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट ज़रूर करना। वीडियो अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।